Hello everyone and once again welcome to Instagram course, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले about Instagram story highlights cover photo. Guys, जब हम लोग बात करते हैं Instagram के विजुअल एलिमेंट्स की, तो उनमें एक विजुअल एलिमेंट्स हमारा ये भी है जहां पर हम बात कर रहे हैं Instagram की जो हमारी स्टोरीज की हाईलाइट्स होती है उनके कवर की। तो मैं एक बार प्रैक्टिकली आपको दिखा देता हूं कि आ, मैं किस टाइप के विजुअल एलिमेंट्स की बात कर रहा हूं ताकि आप इस चीज़ को रिलेट कर सकते हैं। तो गाइस, जैसे कि मैं यहाँ पर देख सकते हो आप मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर, मैं यहाँ पर कोई एक जो है अकाउंट ओपन करता हूँ और उसके बाद आपको समझ में आएगा, राइट। तो let's say मैं अगर यहाँ पर कुछ सर्च कर रहा हूँ, let's say मैं यहाँ पर डिजिटल प्रतीक का अकाउंट ओपन करता हूँ एक बार के लिए। सो गाइस, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो कि डिजिटल प्रतीक का जो अकाउंट है वो ओपन है, और अगर मैं यहाँ पर देखूँ जो ये जो स्टोरीज की हाईलाइट्स हैं इनमें अगर आप देखोगे तो ये जो आपको स्टार्टिंग में दिख रहा है ऐसे येलो कलर में, ये जो आपको स्टार्टिंग में दिख रहा है this is basically your highlights cover, right. ये हमारी हाईलाइट्स का कवर है। सो गाइस, किस टाइप से हम इन हाईलाइट्स के कवर को डिजाइन कर सकते हैं, किस टाइप से हमारे पास अलग अलग टूल्स होते हैं जिनको हम यूज करके इसको डिजाइन कर सकते हैं, इसको हम लोग देखने वाले हैं। सो, ये जो आपके हाईलाइट्स के कवर होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट विजुअल एलिमेंट्स है, क्योंकि आप देख सकते हो। सो, ये जो आपके Instagram प्रोफाइल की थीम है उससे किस टाइप से रेजोनेट करें ध्यान रखना हो। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो तो जो डीपी है उसके पीछे येलो है, सेम यहाँ पर भी है, तो ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है, फाइन। तो गाइस, किस टाइप से हम लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं, हमारे पास एक टूल है, बहुत ही सिंपल सा टूल है, that is called as Canva. आप चाहो तो कैनवा को का जो डेस्कटॉप वर्जन है उसको यूज करके भी आप यहाँ पर ये जो कवर आपको दिख रहे हैं, क्योंकि ये कवर्स हैं, ठीक है, जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, तो अंदर आपको जो है यहाँ पर स्टोरीज दिखाई देंगी, अलग अलग स्टोरीज दिखाई देंगी जो ऑलरेडी क्रिएटेड स्टोरीज हैं। बट ये जो ऊपर आपको येलो दिख रहा है this is basically the cover, ठीक है। तो किस टाइप से आप ये कवर डिजाइन कर सकते हैं ताकि जो आपकी प्रोफाइल है वो और अपीलिंग लगे, विजुअली और अपीलिंग लगे। तो जैसा मैंने बताया कि हम लोग यूज कर सकते हैं कैनवा को। तो गाइज यहाँ पर मैं जो हमारा मोबाइल वर्जन है कैनवा का उसको हम यूज करते हैं, और यहाँ पर भी आप स्क्रैच से भी बना सकते हैं। ये जो कवर फोटोज हैं इनको स्क्रैच से बनाना चाहे तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर जो ऑलरेडी प्रेजेंट टेम्पलेट्स हैं अगर आप उनको यूज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर जाना है और Instagram स्टोरी हाईलाइट कवर आपको दिख रहा है, इसको आपको सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बाय डिफॉल्ट आपको बड़े सारी चीजें दिख रही हैं, ठीक है। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर आपको एक सर्किल भी दिख रहा है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि जो आपके Instagram कवर्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो ये सर्किल में होते हैं, इसीलिए बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जो है आपको सर्किल दिख रहा है, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो आप इसी को यूज कर सकते हो। एक ऑप्शन तो आपके पास ये है, राइट, कि आप इसी को यूज कर सकते हो। इसी में बड़े सारे जो है आपके पास चेंज करने के ऑप्शन, जैसे मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर तो आपके पास बड़े सारे ऑप्शंस हो जाते हैं कि आप इसको बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर अगर आप टेक्स्ट चेंज करना चाहो, ये जो एलिमेंट्स हैं, कलर्स वगैरह हैं, इनको चेंज करना चाहो, एडिट करने के आपको ऑप्शंस मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो मैं चाहूँ तो इसको रिमूव वगैरह कर सकता हूँ, ठीक है। तो एक तो, तो एक ऑप्शन तो गाइस ये है हमारे पास कि जो हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस हैं इनको किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग आप देख सकते हो, अलग अलग आपको यहाँ पर बड़े सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं।
दूसरा जो ऑप्शन है वो ये है कि हम स्क्रैच से किस तरीके से बना सकते हैं, that is why we are using Canva. तो यहाँ पर गाइस हम लोग सिंपली ब्लैंक के ऊपर आ जाएंगे। सो गाइस जैसे हम ब्लैंक पे आएंगे आप देख रहे हो एक ब्लैंक कैनवास अब हमें दिख रहा है। अब हमें प्लस करना, आप चाहो तो यहाँ पर अपनी फोटोज वगैरह अपलोड कर सकते हो, बट सबसे पहले हमें सर्किल वो क्रिएट करना है जिसकी हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है, क्योंकि ये सर्किल के फॉर्म में होता है। तो मैं सर्किल यहाँ से सेलेक्ट कर लूंगा और ये हमारा एक सर्किल हम लोग यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। This is the circle. और गाइज अगर हम इसे कुछ कलर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। तो फॉर नाउ मैं इसको येलो कलर दे देता हूँ। और उसके बाद मुझे अगर कुछ और एलिमेंट्स यूज़ करने हैं, लेट्स से हमें अगर कोई लोगो वगैरह यूज़ करना है तो वो भी हम कर सकते हैं, फाइन। तो फिलहाल के लिए जो एक्स्ट्रा है यहाँ पर उनको मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से हम लोग चाहें तो और भी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज अब हम लोग यहाँ पर दूसरे एलिमेंट्स भी जो है उनको यूज़ करते हैं, क्योंकि ये तो हमारा केवल सर्किल हो गया, फाइन। सो गाइज एक बार के लिए मैं इस सर्किल को प्रॉपरली सेट कर देता हूँ, ठीक है, हेयर इट इज. अब मुझे यहाँ पर कुछ लोगो वगैरह अगर ऐड करना तो उसके भी हमारे पास ऑप्शन है, जैसे स्टिकर्स ऐड करना उसका आपके पास ऑप्शन है, ठीक है, एलिमेंट्स अलग-अलग आपको ऐड करने तो उसका आपके पास ऑप्शन है, कुछ टेक्स्ट अगर आपको लिखना है तो उसका भी आपके पास ऑप्शन है। सो गाइज यहाँ पर हम कुछ एलिमेंट्स को आप सेलेक्ट कर लेते हैं। मैं यहाँ पर जा रहा हूँ, ठीक है, सिंपली, और लेट्स से मुझे कोई एलिमेंट में जाना है वापस और यहाँ मैं यूट्यूब एक बार के लिए टाइप करता हूँ, देखते हैं हम लोगों को यहाँ पर यूट्यूब का लोगो मिलता है, मिल गया यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपको गाइस ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर जो एलिमेंट्स प्रेजेंट है उनकी आपको जरूरत नहीं, और अगर आपके पास कोई फोटोज है आप उनको अपलोड करना चाहते हैं तो उसका भी आपके पास ऑप्शन है। आप जाएंगे यहाँ पर और अपलोड का ऑप्शन आपको दिख रहा है तो यहाँ से आप उनको अपलोड कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट जो यहाँ पर चीजें हैं, जो एलिमेंट्स हैं, लोगोज हैं, अगर आप उनको नहीं यूज करना है, बट ज्यादातर केसेस में आपको यहाँ पर बहुत सारी चीजें मिल जाती है, बट स्टिल अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप खुद अपनी कुछ कस्टम थीम्ड अप्रोच रखना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मेरा जो बताने का मकसद है वो ये है कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो सर्किल वाली चीज़ है एक वो हमें ध्यान रखनी है, और यहाँ पर हमें वो लेआउट जो है वो बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट हम कह सकते हैं बाय डिफॉल्ट बनी बनाई मिल जाती है जो हमें हेल्प करती है। तो सिंपली आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर जो आप देख रहे थे ऊपर टॉप में एरो दिख रहा था उसके हिसाब से आपको डाउनलोड कर लेना है और आपकी डिज़ाइन यहाँ पर सेव हो जाएगी, फाइन। उसके बाद आप अपनी डिज़ाइन को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैं चाहूँ अपने स्टोरी हाईलाइट्स में उनको यूज़ करना तो मैं उनको यूज़ कर सकता हूँ। जैसे न्यू आप देख रहे हो यहाँ पर, आप न्यू में जाओगे और अगर आप कोई यहाँ पर स्टोरी सेलेक्ट करो, जैसे मैं अगर ये वाली स्टोरी सेलेक्ट करता हूँ, सो गाइज मुझे यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये सेलेक्टेड है, तो मैं इसको यहाँ से सेट कर सकता हूँ इस तरीके से, ठीक है। हम लोग इसको सेट कर देंगे यहाँ से और उसके बाद कर देंगे डन और उसके बाद कर देंगे डन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा कवर हो गया ये, ठीक है, ये कवर एक हमारा सेट हो गया। आप देख सकते हो यहाँ पर एक जो है हाईलाइट हमारे यहाँ पर सेट हो चुकी है, फाइन। सो गाइज इस तरीके से आप यूज कर सकते हो। बहुत ही सिंपल सा टूल है कैनवा, और कैनवा को यूज करके आप ये इस टाइप से जो आपके Highlights के कवर्स हैं उनको आप क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.